का नमश्क्राइब नेरंतर जारी रहेगा इसलिए एश्टिा को लाइक करें सब्स्राइब करें यूच्यूब अब आज का विशेश टॉपिक स्वाइन फ्लू कि क्या आप जानते हैं स्वाइन फ्लू भी वास्तु दोश के कारण ही होता है स्वाइन फ्लू के पीछे क्या एस्ट्रो वास्तु कारण रहता है क्या एस्ट्रोलेजिकल कारण है यह भी हम जानेंगे और यह भी जानेंगे घ ऊटर का वास्तु गंदगी बिगाडती है पिए हम जानते हैं कि यह आक कि प्र स्ट You पीशिक पर उते दिया जानते है Ti a yield जानते हैं कि हम इसके पीछ लॉजिकली क्या परिभाशा दे सकते हैं के कि कि इसी भी तरीके का viral infection भी फैलता है उसके पीछे कारण होता है के तूप कुई कि जितने भी कीठ हैं जी जितने भी इंफेक्षन हैं जो एरबोन और वोटरबोन है कि केतू के कारण फैलते हैं लेकिन इसका कॉजटिव ऑर्गनिजम जो होता है जो वाइरस है वो राहू को संबलाइज करता है साथ बसाथ के अंदर जूतिशी अगर हम इसका एमैंगलम करेंगे यानि कि जूतिश और वास्तू को जोड़ेंगे तो मैं आपको बता देता यह घटनाएं क्यों होती है जब कभी भी केतू का कनेक्शन सूर्य के साथ होता है तो कीट जनक यानिकी मच्छर से या किसी इंसेक्ट से बीमारिया फैलती है लेकिन हम यह जानने की कोशिश करेंगे इस बीमारी का कैरियर कौन होता है इस बीमारी का जो कैरियर होता वो होत करता है वो प्ले करता है शनी इसलिए अब हम बात करेंगे कौन सी ऐसी डायरेक्शन है जो बहुत ज़्यूदा रिस्पॉंसिब्ल है स्वाइन फ्लू को फैलाने के लिए यह डायरेक्शन वास्तू के कॉर्डिंगली है इस्ट डायरेक्शन जो सूरी की है नौर्थ इस्ट डायरेक्शन जो केतू की है वेस्ट डायरेक्शन जो शिनी की है साथ बसाथ कंदर साउथ वेस्ट डायरेक्शन नानिके नरित्रकॉन जो राहू को संबलाइस है यह चार ऐसी डिरेक्शन्स है जिसके कारण स्वाइन फ्लू फैलता है और इसके पीछे चार जो प्लानेट्स रिस्पॉंसिबल है वो हैं राहू सूर्य केतू और शनी और यह चार डिरेक्शन्स के अंदर कहीं न कहीं अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो यह घ्रह कारण करते हैं पैदा करते हैं कीटों को और जिनके वज़े से प्रॉब्लम्स जनरेट होती है आएज जानते हैं किसके डिरेक्शन में क्या प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपके नौर्थ ईस्ट कोने में बहुत जादा हरियाली है और वहां पर ज्जाड है जिनकी सफाई नहीं होती है तो केतु खराब हो जाता है और इस डिरेक्शन के अंदर मच्छों का मच्छरों का उत्पादन शुरू हो जाता है अगर आपके इस्ट कोने में गंदगी का भरावा कोई नाला बहरा है अंडरग्राउंड कोछ ऐसी स्थिति आ रही है तो आपका स पर पानी का फ्लोग बहुत जादा है तो वाँ पर जर्मीनेशन शुरू हो जाता है इसलिए शनी महां बिगड़ना शुरू कर देता है अगर आपके घर के साउथ वेस्ट कोने के निवर किसी तरीके का कोई गटर है या किसी तरीके का कोई ऐसा पैसेज यहां पर गंदगी अब हमें से कैसे सुधा रहे हैं यह भी मैं आपको बताओं देखिए इस्ट डिरेक्शन जो होती है वह अगनी के डिरेक्शन है वह डिरेक्शन है सूर्य की तो इस जगे आप बहुत जादा यूस कर सकते हैं ऐसे प्लांट्स का जिन पर मच्छर नहीं आते जिन जो मच्छ को लें अगर आपके घर की नॉर्थ इस्ट डएरेक्शन के अंदर तूल्सी का पौधा लागाते हैं तो भी आपके डायरेक्शन ठीक हो जाते हैं और यहां पर क्योंकि तूल्सी की जो स्मेल होती है वह स्मेल में मिन्ट होता है उसलिए वहां से इनसक्टिसाइट और इस्पेशली नीले कनेर का अगर आप पेड लगाते हैं तो यह आपको बहुत छुब परिणाम देता है जिससे इंफेक्शन दूर अगर आपके घर की साउथ वेस्ट डिरेक्शन के अंदर आप सदा बाहर का पौदा लगाते हैं तो यह एक ऐसा पौदा है जो बहुत जादा अगर बाइशनल प्रापटी रखता है जिसकी वजह से जो नीले उसके फूल होते हैं आपने देखा होगा वालेट कलर के जो फूल होते हैं सदा बहार के यह वाइट या थोड़े से टौट ब्लू यह इतनी अच्छी मेडिशनल प्रापटी रखते हैं कि इस जगे की और आ अगर आप लॉंग को जलाकर अगर धूप करते हैं तो आपके घर के बहुत सारे इंफेक्शिंस वास्तू के पॉंट अफिश से दूर हो जाते हैं और आपके घर की और अक्लीन हो जाती है तो दोस्तों हम और रोमान्चक टाप टॉपिक आपके लिए लेके आते रहेंगे आज के लिए बस इतना ही वास्तू की बात कमल लंदलाल को देखते रहें अपना प्यार यहीं बर्साते रहें और अपने जीवन को सरल सोगम और सफल बनाते रहें वास्तू की बात कमल लंदलाल में बसा जतना ही कल आप से फिर मुलाकात होगी एक ने टॉपिक को लेकर